हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का मैथ्स का चैप्टर नंबर वन, उसकी एक्सरसाइज 1.3 आज हम इस वीडियो में करेंगे। इससे पहले हमने इंट्रोडक्शन एक्सरसाइज 1.1 और 1.2 जो हमने चैनल में अपलोड कर दिया है, आप जाके चैनल की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। एक्सरसाइज 1.3 का फर्स्ट क्वेश्चन है, find each of the following product. हमें जितने भी यहाँ पे इंटीजर्स दे रखे हैं, हमें इनका क्या फाइंड करना है, प्रोडक्ट। प्रोडक्ट मतलब जो हम मल्टीप्लाई करते हैं ना, वो हमें सबके अंदर, देखो मल्टीप्लाई का साइन है तो हमें क्या करना है, इन सब इंटीजर्स को मल्टीप्लाई करना है आपस में। अगर आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देखी होगी ना तो आप जल्दी समझ जाओगे कि हम इंटीजर्स को जो है वो मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। ठीक है, देखो जैसे हम नॉर्मली मल्टीप्लाई करते हैं हमने वैसे ही करना है, बस इंटीजर्स में क्या होता है कि हमें थोड़ा सा साइन का भी जो है वो ध्यान रखना पड़ता है कि कौन सा साइन है, प्लस का है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, तो उसी हिसाब से हमें आंसर में भी जो है ना वही साइन लगाना पड़ता है। अब हमने कहाँ पे हमारा आंसर में नेगेटिव आएगा, कहाँ पे पॉजिटिव आएगा, वो ही हम जो है इसमें अब देखेंगे। जैसे कि हमें फर्स्ट दे रखा है three into minus one, minus one हमारा किसमें है, ब्रैकेट में है। जब भी हमारे पास इंटीजर्स ब्रैकेट में दे रखी होती है सबसे पहले हम उन इंटीजर्स को ब्रैकेट से बाहर निकालते हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो हमारा बाहर है माइनस मल्टीप्लाई और अंदर है माइनस, तो हम यहाँ पे सीधा इसको मल्टीप्लाई जो है हम कर सकते हैं। ठीक है, थ्री को हम माइनस वन से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या आएगा, थ्री इंटू माइनस वन। देखो दो साइन एक साथ नहीं आ सकते इसलिए हम उसको ब्रैकेट में रखते हैं। अभी भी हमारे दो साइन एक साथ है इसलिए हमने इसको फिर से ब्रैकेट में रखा। तो थ्री वन जा थ्री, ठीक है, थ्री वन जा थ्री आ गया। लेकिन जब हम इंटीजर्स में मल्टीप्लाई करते हैं और दोनों में से, ये देखो ये हमारा प्लस का है, जब कोई साइन नहीं होता तो पॉजिटिव होता है, और ये हमारा माइनस है तो प्लस माइनस माइनस ही आएगा। कहने को हम ये भी कह सकते हैं जब हम मल्टीप्लाई करते हैं इंटीजर्स में, दोनों में से अगर एक भी मल्टीप्लाई माइनस है, अगर दोनों में से एक भी इंटीजर माइनस है हमारा नेगेटिव है, तो हमारा आंसर भी हमेशा नेगेटिव ही आता है। ये चीज आप याद रखना, जब भी हम मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में से अगर एक भी इंटीजर नेगेटिव है तो आंसर हमारा नेगेटिव आएगा, चाहे वो छोटी डिजिट हो या फिर बड़ी डिजिट हो। ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे देखो अब हमने क्या करना है, माइनस वन को मल्टीप्लाई करना है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से। अब हमारा इन दोनों में एक इंटीजर ऐसा जो नेगेटिव है तो आंसर भी हमारा नेगेटिव ही आएगा। ठीक है, कहने को आप ये भी कह सकते हो ये प्लस का ये माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस ही होता है। यहाँ पे देखो हमारे दोनों ही जो है इंटीजर्स हैं वो क्या है, नेगेटिव हैं, तो इस केस में क्या होता है, माइनस माइनस क्या हो जाएँगे, प्लस हो जाते हैं। तो minus twenty one into minus thirty जो है ये माइनस माइनस क्या हो जाएँगे, प्लस हो जाएँगे, यानी कि अब हमारा जो आंसर आएगा वो पॉजिटिव आएगा। ट्वेंटी वन को थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे ना तो आपका सिक्स हंड्रेड थर्टी आएगा, लेकिन आंसर हमारा क्या आया, पॉजिटिव आया, नेगेटिव नहीं आया, क्योंकि दोनों ही हमारे नेगेटिव हैं। या तो आप इसको नेगेटिव माइनस से माइनस आप इसको काट सकते हो, या ये भी कर सकते हो, बोल सकते हो इसको आप कि माइनस माइनस क्या हो गया आपस में, प्लस हो गए, इसलिए आंसर हमारा पॉजिटिव हो गया।
जब भी हम मल्टीप्लाई इंटीजर में मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको साइन का ही मेन ध्यान रखना होता है, ठीक है। जब हम इसमें प्लस और माइनस करते हैं इंटीजर्स में तो हम ये देखते हैं कि बड़ी डिजिट के साथ कौन सा साइन है, वही हम आंसर में लगा देते हैं। लेकिन मल्टीप्लाई करते टाइम ऐसा नहीं होता। अगर दोनों में से एक भी नेगेटिव है तो आंसर नेगेटिव आता है, अगर दोनों ही नेगेटिव हैं तो आंसर हमेशा हमारा पॉजिटिव आएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं। यहाँ पे भी दोनों नेगेटिव हैं तो आंसर हमारा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। Minus three hundred sixteen into minus one करेंगे तो थ्री हंड्रेड सिक्सटीन आएगा, माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएँगे। अब यहाँ पे हमारा है minus fifteen into zero into minus eighteen. देखो यहाँ पे हमारा बीच में क्या है, जीरो। तो जब भी हम किसी भी इंटीजर को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आता है हमारा। अगर मैं फिफ्टीन को जीरो से मल्टीप्लाई करूँगी जीरो, फिर उसको मैं माइनस एटीन से मल्टीप्लाई करूँगी तब भी हमारा क्या आएगा, जीरो ही आएगा। हमने इंट्रोडक्शन वीडियो में इसको समझा था कि जब हम किसी भी इंटीजर को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमेशा हमारा जीरो आता है। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, minus twelve multiply minus eleven into हमारा आ जाएगा यहाँ पे टेन, ठीक है। तो यहाँ पर हमने माइनस ट्वेल्व और माइनस इलेवन को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो दोनों माइनस है तो आंसर क्या आएगा हमारा, पॉजिटिव आएगा। वन थर्टी टू आ गया मल्टीप्लाई करके। इसको अब हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, one hundred one three one three two zero, ठीक है। तो पहले हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, माइनस माइनस प्लस हो गए, फिर हमने इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पे भी नाइन इंटू, देखो ये माइनस थ्री, दो साइन एक साथ नहीं आ सकते इसलिए हम इसको ब्रैकेट में रखते हैं, फिर हमने इसको इससे मल्टीप्लाई करना। तो पहले हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, या फिर आप इन दोनों को भी पहले मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करती हूँ, क्योंकि दोनों ही माइनस के हैं तो पहले हम इन्हीं दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना। नाइन इंटू अब सिक्स थ्री जा एटीन, माइनस माइनस प्लस हो गया तो ये पॉजिटिव हो गया। अब एटीन को सिक्सटी टू से मल्टीप्लाई करेंगे, और सॉरी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड सिक्सटी टू आएगा। एटीन नाइन जा वन हंड्रेड सिक्सटी टू आएगा इसमें, ठीक है। इधर देखेंगे इसमें minus eighteen into minus five into minus four, तो पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, minus eighteen into five four जा ट्वेंटी, ट्वेंटी हमारा पॉजिटिव पॉजिटिव हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया। अब माइनस एटीन को हमने ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना है तो हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस में, क्योंकि एक हमारा क्या है इसमें माइनस है, एक प्लस एक माइनस, तो प्लस माइनस माइनस हो गया, तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी जो है वो हमारा इसका आंसर आएगा। अब इसमें आई देखेंगे, इसमें minus one, minus two, minus three और फिर माइनस फोर। तो इसके अंदर अगर हम पहले इन दोनों को भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं या हम इन दोनों को भी कर सकते हैं, क्योंकि ये माइनस माइनस के, अगर आप इन दोनों को करोगे तब भी आपका माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इन दोनों करोगे तब भी आपका ऐसे होगा। तो हम पहले बीच वाले को करते हैं, माइनस वन इंटू, अब टू थ्री जा क्या हो जाएगा सिक्स, लेकिन पॉजिटिव हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो गया, इंटू फोर हो गया, माइनस वन। अब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा, सिक्स फोर, सिक्स फोर जा हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का ट्वेंटी फोर आएगा।
ठीक है, क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो गया। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी देखो सारे ही हमारे क्या है, माइनस के है। आप इन दोनों को कर लो और इन दोनों को कर लो, फिर उन दोनों आंसर को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। सिक्स थ्री जा एटीन हो गया, पॉजिटिव माइनस माइनस प्लस हो गया। टू को वन से किया तो टू वन जा टू हो गया, पॉजिटिव हो गया। एटीन टू जा थर्टी सिक्स हो गया। ठीक है, तो ये हो गया हमारा question number one. Question number two करेंगे एक्सरसाइज 1.3 का, वेरीफाई द फॉलोइंग। देखो हमें बीच में इक्वल का साइन दे रखा है इन दोनों के बीच, हमें तो दोनों साइड जो है इसमें वेरीफाई करनी है। ठीक है, तो हमारे पास है 18 इंटू सेवन प्लस फिर ब्रैकेट में माइनस थ्री है, और इधर क्या है 18 इंटू सेवन और यहाँ पे प्लस 18 इंटू थ्री है, यानी कि 18 को सेवन से मल्टीप्लाई किया हुआ है और 18 को थ्री से इस साइड पे, 18 को सेवन से और 18 को थ्री से, बीच में क्या है साइन है, प्लस का साइन है। तो इसको हम पहले लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड करेंगे। पहले हम करेंगे इसकी लेफ्ट हैंड साइड, तो ये लेफ्ट हैंड साइड हम लिख लेते हैं यहाँ पे 18 इंटू ब्रैकेट में हमारा सेवन और ये हमारा प्लस का साइन है और फिर ब्रैकेट में माइनस थ्री। ठीक है, तो 18 का 18 आ जाएगा, सेवन और थ्री प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे, हमारा ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस थ्री हो जाएगा। 18 इंटू सेवन में से थ्री माइनस करेंगे फोर, बड़ी डिजिट हमारी पॉजिटिव है इसलिए आंसर भी पॉजिटिव आया। एटीन फोर जा कितना हो गया, सेवेंटी टू हो गया। राइट हैंड साइड अब हम इसकी देखते हैं। राइट हैंड साइड पे हमें दे दिया गया है एटीन इंटू सेवन फिर प्लस एटीन इंटू माइनस थ्री। ठीक है, तो एटीन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी सिक्स आएगा, प्लस एटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फिफ्टी फोर आएगा, क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहा है, प्लस माइनस माइनस ही हो जाएगा। ठीक है, तो ट्वेंटी वन ट्वेंटी सिक्स और यहाँ पे हम फिर से ब्रैकेट ओपन करेंगे, ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस फिफ्टी फोर। तो वन ट्वेंटी सिक्स में से फिफ्टी फोर को माइनस करेंगे तो सेवेंटी टू आंसर आएगा। तो यहाँ पे भी हमारा सेवेंटी टू आया, यहाँ पे भी हमारा सेवेंटी टू आया। Left and right hand side दोनों क्या है, इक्वल है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे left hand side equal right hand side hence verified. ठीक है, हेंस वेरीफाइड, ये इसका आंसर हो गया। इसका जो है अब हम बी देखते हैं। ठीक है, बी में आप देखो यहाँ पे हमें दे रखा है minus twenty one into minus four, फिर यहाँ पे जो ये दोनों दे रखे हैं ना, ये हमें अलग से ब्रैकेट में दे रखे हैं माइनस फोर और प्लस सिक्स। ठीक है, यहाँ पे क्या कर रखा है, माइनस वन को माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया है, फिर माइनस वन को माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई, जैसे कि ऊपर किया था। तो पहले हम इसका राइट हैंड साइड जो है वो हम इसकी देख लेते हैं। तो माइनस ट्वेंटी वन ब्रैकेट में है इंटू हमारा है minus four plus minus six. ठीक है, तो यहाँ पे हम पहले ब्रैकेट ओपन करते हैं, तो यहाँ पे तो हमारा आ जाएगा माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है, यहाँ पर देखो ये हमारा जो है माइनस का फोर है, तो हम यहाँ पे इसको माइनस का फोर लिख देंगे। यहाँ पे क्या हो गया, प्लस माइनस माइनस का सिक्स हो गया, तो minus twenty one into minus minus क्या हो जाएँगे, प्लस हो जाएँगे। माइनस का टेन आएगा क्योंकि बड़ी डिजिट के साथ माइनस का साइन है। माइनस ट्वेंटी वन और माइनस टेन को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू हंड्रेड टेन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गए। याद रखो, देखो यहाँ कहीं कहीं पे हम क्या कर रहे हैं, माइनस के साइन और प्लस के साइन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कहीं कहीं पे हम उनको क्या कर रहे हैं, प्लस और माइनस कर रहे हैं। यहाँ पे जो हम क्या कर रहे हैं, हमने माइनस माइनस प्लस करके इसको प्लस किया है, लेकिन यहाँ पर हमने इसको क्या करा है, माइनस माइनस प्लस हो गया, इसलिए हमारा आंसर पॉजिटिव आया। ये चीज आपको याद रखनी है इंटीजर्स में कि कहाँ पे हम साइन को जो है मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कहाँ पर हम उसको प्लस माइनस कर रहे हैं। यहाँ पे भी हमने इसको माइनस माइनस प्लस बोला, इसका मतलब ये नहीं कि हमने इसको प्लस कर दिया। बीच में साइन देखो कौन सा है, मल्टीप्लाई का करना हमें मल्टीप्लाई है, लेकिन माइनस माइनस प्लस होने का मतलब कि आंसर हमारा पॉजिटिव आएगा, क्योंकि बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, इनके बीच में मल्टीप्लाई का साइन नहीं है, ये माइनस माइनस प्लस हो गए, प्लस होके माइनस टेन आया, क्योंकि दोनों में से जो बड़ी डिजिट है वो माइनस की है, इसलिए हमारा आंसर भी माइनस आया। अब हम इसकी जो है ये अभी हमने क्या देखा है, लेफ्ट हैंड साइड देखी है इसकी, ठीक है। अब हम इसकी राइट हैंड साइड देख लेते हैं। राइट हैंड साइड में हम लिखेंगे माइनस ट्वेंटी वन आ गया ब्रैकेट में into minus four plus minus twenty one into minus six हो गया। अब यहाँ पे देखो हम इन दोनों को माइनस करेंगे और इन दोनों को माइनस, दोनों को माइनस करेंगे तो हमारा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आंसर आएगा eighty four, twenty one four eighty four, यहाँ पे भी माइनस माइनस प्लस हो गया, ट्वेंटी वन सिक्स जा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, दोनों को प्लस किया तो टू हंड्रेड टेन, तो यहाँ पे भी दोनों हमारे सेम आ रहे हैं, तो left hand side equal right hand side हो गया। तो हेंस ये क्या हो गया हमारा वेरीफाइड हो गया कि दोनों जो है वो इक्वल हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। तो ये हमारा हो गया question number two. Question number three देखेंगे एक्सरसाइज 1.3 का। For any integer a what is minus one into a equal. इसमें हमें बोला गया है कि अगर हम किसी भी इंटीजर को माइनस वन से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या आंसर आता है, वो किसके इक्वल होता है। अगर हम किसी भी इंटीजर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं, अगर हम माइनस वन से ए को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस ए। यानी कि अगर हम किसी भी इंटीजर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर जो है वो क्या आता है, जो उसका ऑपोजिट हो जाता है, ठीक है। जैसे कि अभी हमने पॉजिटिव ए से मल्टीप्लाई किया था तो वो नेगेटिव ए हो गया। तो किसी भी इंटीजर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करने पे उसका जो आंसर आता है वो किसके इक्वल हो जाता है, उसके ऑपोजिट जो है वो इंटीजर के इक्वल हो जाता है। तो यहाँ पे minus one into a equal to minus a हो जाएगा। अब इसमें हमें बी बोला गया है determine the integer whose product with minus one is. अब माइनस वन को अगर हम किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारा आंसर जो है वो माइनस टू आए। माइनस वन को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारा आंसर थर्टी सेवन आए, और माइनस वन को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारा आंसर ज़ीरो आए। तो अगर हम माइनस वन को, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था ना, उसका ऑपोजिट आंसर आ जाता है। अगर हम माइनस वन को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर माइनस ट्वेंटी टू आएगा, है ना। उन्होंने यही बोला था कि हम किससे मल्टीप्लाई करें कि माइनस ट्वेंटी टू आए। तो हम अगर पॉजिटिव से ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर माइनस ट्वेंटी टू आता है। अब अगर हम माइनस वन को मल्टीप्लाई करते हैं माइनस थर्टी सेवन से, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा, थर्टी सेवन आएगा। ऐसे ही माइनस वन को अगर हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमारा जीरो आता है। तो यही चीज इन्होंने हमें बोली थी कि हम किससे मल्टीप्लाई करें माइनस वन को कि थर्टी सेवन आए, माइनस वन को किससे मल्टीप्लाई करें जीरो आए। तो पहले वाले में तो हम पॉजिटिव ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तभी माइनस नेगेटिव ट्वेंटी टू आएगा। यहाँ पे नेगेटिव थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉजिटिव थर्टी सेवन हो जाएगा। यहाँ पे जीरो से करेंगे तो जीरो ही हमारा आंसर आएगा। तो ये हो गया हमारा question number three. Question number four देखेंगे, starting for minus one into five. हमें कहाँ से स्टार्ट करना है, माइनस वन इंटू फाइव से स्टार्ट करना है। और भी काफी सारे write various product showing some pattern to show minus one into minus one into equal आ जाएगा वन हमारा। तो हमें इससे स्टार्ट करके हमें यहाँ तक आना है। तो ये हमारा कौन सा पैटर्न जो है, इसको कुछ आ, कुछ हमारा ये पैटर्न शो कर रहा है minus one into minus one equal one. देखो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं माइनस वन इंटू फाइव से जो है हमें यहाँ पे जो है इसको स्टार्ट करना है, ठीक है। तो माइनस वन इंटू फाइव अगर करते हैं तो हमारा माइनस फाइव आएगा। फिर माइनस वन इंटू अगर फोर करते हैं तो माइनस फोर आएगा। माइनस वन इंटू थ्री करेंगे तो minus three, minus one into two करेंगे तो minus two, minus one into one करेंगे तो हमारा क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। अब वन के बाद क्या आता है, जीरो आएगा। तो माइनस वन इंटू अगर जीरो करते हैं तो हमारा क्या आता है, जीरो आता है। फिर अगर जीरो के बाद हमारा क्या आता है, माइनस वन आता है। अब हम minus one into minus one करते हैं तो हमारा क्या आता है, वन आता है, जैसे कि हमें इन्होंने यहाँ पर क्वेश्चन में बोला है। Minus one into minus one equal one होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो हमने कहाँ से शुरू किया था, यहाँ से शुरू किया। तो ये वाला जो हमारा क्या बन रहा है, एक पैटर्न बन रहा है, इस पैटर्न को हमने फॉलो किया तो हमारा क्या आया, minus one into minus one equal to one, ठीक है। तो ये हो गया हमारा question number four.
क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे एक्सरसाइज 1.3 का, जिसमें हमें बोला गया है find the product using suitable properties. हमें इसके अंदर प्रॉपर्टीज को अब यूज करना है और इसका प्रोडक्ट जो है वो फाइंड करेंगे। तो ए हमें दे रखा है यहाँ पर 26 इंटू माइनस फोर्टी एट हमने ब्रैकेट में लिखा हुआ है, प्लस फिर ब्रैकेट में हमारा है माइनस फोर्टी एट और इंटू माइनस थर्टी सिक्स, ठीक है। तो हमें इसमें प्रॉपर्टीज यूज करनी है। अब आप देखो कि यहाँ पर ये जो हमारी प्रॉपर्टी है, ये हमारी कौन सी प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है, ठीक है, जिसके अंदर हमने ए इंटू बी और ए इंटू सी किया। देखो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या होती है कि हमारा ए जो बाहर है, बी प्लस सी हमारा अंदर है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, एक बार ए को बी से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर ए को सी से मल्टीप्लाई करते हैं, प्लस का साइन है इसलिए हम यहाँ पे प्लस लगाते हैं। तो ये हो जाता है हमारा ए इंटू बी और ए इंटू सी, यानी कि ए बी के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है, ए सी के साथ भी। इसी तरीके से अब यहाँ पे भी देखिए कि यहाँ पे जो माइनस फोर्टी एट है वो ट्वेंटी सिक्स के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है और minus forty eight minus thirty six के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है। यानी कि अभी जो हमारी प्रॉपर्टी है वो इस, ये जो हमारा है इस तरी, इस तरीके से है, लेकिन हमने इसको कैसे करना है, हम इसको इस तरीके से जो है अब इसको हम इसको करेंगे, ठीक है, तभी हम इसको आगे सॉल्व कर पाएँगे। तो यहाँ से हमें क्लियर हो जाता है अभी हमारा क्या बन रहा है, ए इंटू बी और ए इंटू सी। तो क्या करा हमने यहाँ पे, ए जो है वो बाहर आ गया, तो यहाँ पे भी हमारा जो ए है जो 48 है यहाँ पे, वो हमारा जो कॉमन बाहर आ जाएगा। देखो दो टर्म्स दे रखी हैं, एक हमारी टर्म ये है, एक टर्म हमारी ये है। तो इस टर्म में से अगर हम माइनस फोर्टी एट बाहर निकाला है हमने, तो क्या बचा इसके अंदर, इसके अंदर जो हमारा बचा है वो है ट्वेंटी सिक्स। तो ये वाला माइनस फोर्टी एट बाहर आ गया, तो यहाँ पे क्या बचा हमारा माइनस थर्टी सिक्स, तो ये प्लस का साइन आएगा, माइनस थर्टी सिक्स आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रैकेट नहीं आएगा, ये आ गया। अब हमारा minus forty eight plus minus minus twenty six minus thirty six, यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन आएगा, माइनस फोर्टी एट मल्टीप्लाई। अब देखो ट्वेंटी सिक्स में माइनस करेंगे थर्टी सिक्स तो हमारा माइनस टेन आएगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फोर्टी एट को माइनस टेन से, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो फोर्टी एट को टेन से करेंगे तो फोर एटी हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है वो इसका आंसर हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया इसलिए हमारा पॉजिटिव हो गया। अब सेकंड बी देखो, इसमें यहाँ पे भी हमारा है तीन नंबर्स, हमें तीन इंटीजर्स दे रखे, eight into fifty three into minus one twenty five. तो यहाँ पर जो हमारा ये एक प्रॉपर्टी जो है यहाँ पे हमारी यूज होगी, ये हमारी है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, जिसके अंदर क्या है, एक बार हम ए और बी को अंदर रखेंगे, फिर सी को बाहर रखते हैं, फिर हम ए को बाहर रख के बी इंटू सी अंदर रखते हैं, ठीक है। तो इसी, इसी से, इसी प्रॉपर्टी से तो हमारा जो है वो ये होगा। अब आप इसके अंदर कोई भी देखो, हमें तीन यहाँ पे इंटीजर्स दे रखे हैं, तो हम किन्हीं भी दो नंबर्स को मल्टीप्लाई पहले जो है इसमें, अ, करेंगे, लेकिन हम एट को माइनस वन ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि इससे हमारा एक राउंड फिगर जो है वो नंबर आएगा। तो इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे ब्रैकेट में आएगा eight into minus one twenty five और इंटू फिफ्टी थ्री, ठीक है। अब हमने देखो इसके अंदर क्या है, हमने दो अंदर रख लिए एक बार, जैसे कि हमारे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में है, दो नंबर्स अंदर एक बाहर, तो इसी तरीके से हमने इन दोनों को अंदर रख लिया, एक को बाहर रख लिया। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे जब हम आपस में, तो हमारा आएगा माइनस का थाउजेंड, ठीक है, क्योंकि ये माइनस का है, प्लस माइनस माइनस तो माइनस का थाउजेंड इंटू फिफ्टी थ्री करेंगे। अब माइनस थाउजेंड को फिफ्टी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फिफ्टी थ्री थाउजेंड जो है वो आएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बी। सी देखते हैं, सी में देखते हैं कि हमारी कौन सी प्रॉपर्टी जो है यहाँ पे हमारी लगेगी। यहाँ पर भी जो है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी से ही हम इसको जो है वो करेंगे, A into B into C, ठीक है। अब यहाँ पर देखो हमारे पास है ये, तो इसके अंदर भी हमारा क्या है कि एक नंबर जो है, एक इंटीजर हमारा बाहर आएगा, बाकी सभी इंटीजर्स जो हैं वो हमारे अंदर आएँगे, ठीक है। तो जैसे हमारी इस प्रॉपर्टी में है, तो, तो ये हमारा आ गया इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर फिफ्टीन इंटू ये जो अंदर वाले हमारे हैं इनको हमने क्या करना है, सॉल्व करना। तो पहले हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो माइनस का माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सॉरी माइनस नहीं आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो हंड्रेड आ जाएगा इंटू माइनस का टेन जो है वो हमारा आ जाएगा। तो फिफ्टीन इंटू, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड को टेन से, तो माइनस का थाउजेंड आ जाएगा हमारा, ठीक है, क्योंकि दोनों में से एक भी हमारा मल्टीप्लाई में माइनस हो तो हमारा आता है, ठीक है। या फिर आप ये लो ये प्लस है ये माइनस है तो प्लस माइनस माइनस होगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का हमारा आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, ये हो गया। अब देखो डी, डी में हमारी जो प्रॉपर्टी है, यहाँ पे हमारी जो प्रॉपर्टी लगेगी वो हमारी लगेगी distributive property, B plus C, ठीक है। अब A into B plus A into C, ये हमारी प्रॉपर्टी जो है वो लगेगी। तो 41 इंटू, अब हम पहले इसका जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कर लेंगे, ठीक है। तो इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, पहले minus forty one into hundred plus फिर minus forty one into two, ठीक है। इस एक बार इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर एक बार इसको इससे, प्लस का साइन है हमारा, तो हम इसको यहाँ पे प्लस लिखेंगे। अब इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फोर्टी वन थाउजेंड आ जाएगा, फिर हमारा ये फोर्टी वन को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ पर, पहले इसको ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं, plus minus minus forty one into two, अब करेंगे multiply, minus forty one thousand hundred आएगा, ये हमारा हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया ना हमने तो हंड्रेड आएगा, फोर्टी वन हंड्रेड। अब माइनस फोर्टी वन को जब हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का एटी टू आएगा, ठीक है। अब दोनों माइनस के हो गए तो माइनस माइनस प्लस हो गए, तो क्या आएगा फोर वन एट टू जो है वो इसका आंसर होगा, ठीक है।
तो हमारा जो ई है ये भी देखो जैसे हमने ए वाला किया था उसके जैसा ही है, यहाँ पे भी ए इंटू बी हो रहा है और यहाँ पे भी ए इंटू सी हो रहा है। जैसे कि अब हम इसको इस तरीके से लिखेंगे तो 625 जो है हमारा, अगर हम इस टर्म में देखें तो हमने यहाँ से कॉमन निकाल लिया, यहाँ पे भी माइनस सिक्स ट्वेंटी फाइव है, लेकिन हम लेंगे सिर्फ 625 को बाहर हम ले लेंगे। अब जो है हमारा अंदर ब्रैकेट में आ जाएगा माइनस थर्टी फाइव, इस टर्म में हमारा क्या है 65, लेकिन आप ये देखो कि यहाँ पे अभी हमारा माइनस का साइन है, तो माइनस हमने जब इन दोनों में से कॉमन लिया, ये जो बाहर आया तो यहाँ पे हमारा क्या बच गया, वन बच गया। तो माइनस का जो वन है, प्लस का साइन जो हमारा है वो वही आएगा, माइनस वन जो है हमारा वो यहाँ पे बच जाता है और इंटू करेंगे हम इसको 65 से, ठीक है। तो 625, अब यहाँ पर देखो माइनस का 35 है और यहाँ पे पहले हम क्या करेंगे, एक ब्रैकेट जो यहाँ पर हम उसको ओपन कर लेंगे, ये हमारा माइनस का 35 आ गया, प्लस माइनस माइनस का वन हो गया, इंटू सिक्सटी फाइव हो गया, तो 625 यहाँ पे। अब हम यहाँ पे ये भी माइनस है और हमारा ये भी माइनस है, तो इन दोनों को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई हो रहा है, ये ब्रैकेट के अंदर बाहर है तो माइनस का माइनस थर्टी फाइव को माइनस वन से जो है पहले हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे क्योंकि ये हमारा ओपन है, तो इन दोनों को पहले हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो माइनस थर्टी फाइव को अभी हम ब्रैकेट में ही रखते हैं, तो इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्सटी फाइव आ जाएगा, ठीक है, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब ये हो गया हमारा ब्रैकेट में माइनस थर्टी फाइव और माइनस सिक्सटी फाइव, ठीक है। अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस होके क्या बन जाएगा, माइनस का हंड्रेड आ जाएगा। अब इन दोनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, जब माइनस हंड्रेड को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो minus six two five double zero जो है वो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। अब हम देखते हैं इसका एफ। एफ में हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, एफ में जो है हमारी प्रॉपर्टी लगेगी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगेगी हमारी। यहाँ पे भी A into B plus C equal A into B plus A into C, ये हमारी प्रॉपर्टी लगेगी। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर सेवन को आप फिफ्टी से मल्टीप्लाई करोगे और सेवन को आप टू से मल्टीप्लाई करोगे, तो सेवन इंटू फिफ्टी और यहाँ पर आएगा हमारा प्लस है यहाँ पे प्रॉपर्टी, तो यहाँ पर आएगा हमारा प्लस और सेवन इंटू माइनस टू, ठीक है। तो सेवन को फिफ्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, थ्री फिफ्टी, और सेवन टू जा फोर्टीन आएगा, लेकिन ये हमारा प्लस का सेवन है और टू हमारा माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो माइनस का फोर्टीन आ गया। दोनों को हम माइनस करेंगे तो थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स आएगा, ठीक है। इसका जी देखते हैं अब। अब जी में देखो यहाँ पे हमारा minus seventeen into minus twenty nine है तो यहाँ पे भी हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है, A into B plus A into C. तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा ये, इसको हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, माइनस सेवनटीन है पहले हमारा, इंटू डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस थर्टी प्लस वन आएगा, क्योंकि प्लस माइनस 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 करेंगे थर्टी में से वन को तो माइनस ट्वेंटी नाइन ही आएगा। तो इस तरीके इस तरीके से हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। तो अब आ गया हमारा माइनस सेवनटीन जो है हम ऊपर से उतार लेंगे इंटू, अब इसको माइनस सेवनटीन को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसको हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले हम माइनस थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस फिर माइनस सेवनटीन को हम मल्टीप्लाई करेंगे वन से। तो इन दोनों को पहले जब मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फाइव हंड्रेड टेन आ जाएगा। इन दोनों को करेंगे तो एक प्लस है एक माइनस है और सेवनटीन आएगा। फिर हम इसको प्लस से मल्टीप्लाई, देखो अगर मैं माइनस सेवनटीन को सेवन से माइनस सेवनटीन को वन से मल्टीप्लाई करती हूँ तो माइनस सेवनटीन ही आएगा। अब जब ये मेरा माइनस सेवनटीन आ जाएगा ब्रैकेट में तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, है ना। ब्रैकेट में अगर अभी हम इसको लिखेंगे तो ये प्लस और ये माइनस, तो माइनस हो जाएगा, ये माइनस का सेवनटीन हो जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों को हम माइनस करेंगे आपस में तो क्या आएगा, फोर नाइन थ्री जो है वो इसका आंसर आएगा, ठीक है। एच देखो, इसमें भी हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगेगी, A B plus C, A into B plus A into C. तो माइनस फिफ्टी सेवन हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे अब हम इसको, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या है, माइनस फिफ्टी सेवन है और यहाँ पे हमारा फिफ्टी सेवन है। तो ये जो फिफ्टी सेवन पहले हम इसको लिख लेंगे, minus nineteen plus fifty seven. अब देखो ये फिफ्टी सेवन हमारा बाहर आ जाएगा, एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, ठीक है। तो ये हमारा जो है ये बाहर आ जाएगा और इसके अंदर हमारा बचेगा क्या, अब जो हमारा इसमें जो बचा है, देखो ये एक टर्म है पूरी, ठीक है। अब ये हमारा ये हमारा बाहर आ गया, तो यहाँ पे जो इसका इसके अंदर क्या बचा, वन बचा। तो वो जो वन बचा है वो माइनस वन, उसको हम ब्रैकेट में लिख लेंगे इंटू माइनस नाइनटी, ठीक है। अब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टी सेवन माइनस माइनस जो है देखो ये नाइनटीन हमारा माइनस का है, वन भी हमारा माइनस का है, तो क्या हो जाएगा ये, इसके साथ हमारा एक आएगा, अभी इसके साथ हमारा प्लस वन भी आएगा। प्लस वन क्यों आएगा वो देखो, इस टर्म में से हमने क्या निकाला था, फिफ्टी सेवन निकाला, वन बच गया वो माइनस वन, ये माइनस बच गया था, वन बच गया हमने लिख दिया। इस टर्म में माइनस नाइनटीन बच गया था वो लिख दिया। हमने जो फिफ्टी सेवन लिया, इसका जो यहाँ का जो वन है वो हम यहाँ पर इसको लिख देंगे। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइनटीन प्लस वन आएगा, ठीक है। अब नाइनटीन प्लस वन को हम करेंगे तो हमारा क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा। दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन वन फोर जीरो हमारा जो है वो इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो कंप्लीट हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे। A certain freezing process required that room temperature be lowered from 40 degree Celsius at the rate of 5 degree Celsius every hour. What will he, what will be, uh, what will be the room temperature 10 hours after the process being? देखो यहाँ पे हमें क्या बताया गया है कि एक फ्रीजिंग प्रोसेस है जिसके अंदर क्या है, रिक्वायर है द रूम टेम्परेचर जो है फोर्टी डिग्री है, लेकिन वो क्या हो रहा है, फोर्टी डिग्री से हर घंटे जो है एवरी आवर फाइव डिग्री सेल्सियस वो लो हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, हर एक घंटे में। तो अब बताना है कि दस घंटे के बाद उस रूम का जो टेम्परेचर है वो क्या होगा। पहले क्या है फोर्टी डिग्री और हर आवर एवरी आवर में फाइव डिग्री डिक्रीज हो रहा है, तो आफ्टर टेन आवर्स उस रूम का जो है वो टेम्परेचर क्या होगा हमें बताना है, ठीक है। तो पहले हम लिखेंगे जो उसका प्रेजेंट टेम्परेचर है, पहले हम यहाँ पे वो लिख लेंगे। तो लिखेंगे present temperature equal forty degree Celsius. तो डिक्रीज कितना हो रहा है, decrease in temperature every hour, हर घंटे में जो है वो डिक्रीज हो रहा है फाइव डिग्री सेल्सियस। अब है decrease in temperature after ten hour, दस घंटे के बाद आफ्टर टेन आवर्स, तो कितना हो जाएगा, अगर हर घंटे में फाइव, फाइव डिग्री हो रहा है तो आफ्टर टेन आवर हो जाएगा five into ten equal fifty degree Celsius, ठीक है। यानी कि हम देखें तो दस घंटे के अंदर फिफ्टी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो क्या टेम्परेचर होगा दस घंटे के बाद, temperature after ten hour forty minus fifty, क्या हो जाएगा, फोर्टी डिग्री था, फिफ्टी डिग्री जो है वो डिक्रीज हो गया, तो आ जाएगा हमारा माइनस टेन डिग्री सेल्सियस जो है वो रूम का टेम्परेचर हो जाएगा दस घंटे के बाद, ठीक है, आफ्टर टेन आवर। तो ये हो गया हमारा question number six. Question number seven देखेंगे। In a class test containing ten question, five marks are awarded for every correct answer, यानी कि टेन क्वेश्चंस हैं टेस्ट के अंदर जिसमें से फाइव मार्क्स दिए गए हैं करेक्ट आंसर के और इनकरेक्ट आंसर के लिए माइनस टू किए गए हैं, और जिस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया गया उसके लिए जीरो मार्क्स हैं, ठीक है। तो राइट आंसर के लिए फाइव मार्क्स, रॉन्ग आंसर के लिए माइनस टू हो जाएँगे, और जो करेक्ट, जो अटेम्प्ट नहीं किया गया क्वेश्चन उसके लिए क्या है, जीरो।
तो अब हमें बताना क्या है इसमें कि Mohan gets four correct answer and six is incorrect answer, what is score. Mohan के चार सही क्वेश्चन आंसर थे और छह जो थे, सिक्स जो थे वो इनकरेक्ट थे, तो उसके क्या स्कोर आए होंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पहले Mohan, Mohan obtain four, four correct answer, कितना है four into five. Four into five क्यों है, कितने करेक्ट उसने आंसर दिए, फोर दिए, और हर एक आंसर का क्या मार्क्स है, फाइव, तो फोर उसने सही दिए तो उसके कितने आ गए, ट्वेंटी मार्क्स आ गए करेक्ट आंसर में। अब हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ पे मार्क्स ऑब्टेन आएगा, marks obtain, marks obtain for six incorrect answer, तो कितना हो जाएगा six into minus two, six उसने इनकरेक्ट दिया और ईच क्वेश्चन का कितना इनकरेक्ट का माइनस टू, तो कितना हो जाएगा उसका माइनस ट्वेल्व। तो माइनस ट्वेल्व जो है वो उसके क्या हो गए इनकरेक्ट। करेक्ट के लिए इसके ट्वेंटी आए और इनकरेक्ट के माइनस ट्वेल्व हो गए, तो टोटल स्कोर कितने हो गए उसके, तो यहाँ लिखेंगे हम total score twenty plus minus twelve, total है तो हमें प्लस करना पड़ेगा, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस ट्वेल्व, तो क्या आ जाएगा हमारा एट, यानी कि जो इसके मार्क्स आए हैं वो हैं एट मार्क। ठीक है, अब इसका जो है वो हम देखेंगे बी। बी में क्या है, रेशमा गेट्स, रेशमा को जो है फाइव करेक्ट आंसर, उसके फाइव करेक्ट्स हैं और उसके फाइव इनकरेक्ट हैं, तो उसका क्या स्कोर होगा। तो यहाँ पे भी हम सेम लिखेंगे, मार्क्स ऑब्टेन फॉर, ये डी है, obtain for five correct answer, तो उसके फाइव करेक्ट आंसर हैं तो फाइव इंटू फाइव कितना आ गया करेक्ट के लिए इसको ट्वेंटी फाइव मार्क्स मिल गए। ठीक है, अब marks obtained for five incorrect answer, तो कितना हो जाएगा फाइव इंटू माइनस टू, है ना, क्योंकि एक के लिए इनकरेक्ट के लिए माइनस टू है, करेक्ट के लिए फाइव है, तो क्या आ जाएगा माइनस टेन आ जाएगा। तो टोटल स्कोर क्या हो जाएँगे इसके, टोटल स्कोर हो जाएँगे twenty five plus minus ten, तो प्लस माइनस माइनस टेन हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव में से माइनस टेन करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन मार्क्स जो है वो रेशमा के आए हैं। ठीक है, अब इसका जो है वो हम थर्ड देख लेते हैं। Hina gets two correct and five incorrect answer. Hina के जो है वो पाँच करेक्ट, टू करेक्ट्स हैं और फाइव जो है उसके इनकरेक्ट हैं। And out of seven question she attempt what is her score. देखो उसने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, सेवन करे हैं। ये भी चीज जो है इसमें हमें ध्यान रखनी है। तीन उसने क्वेश्चंस किए ही नहीं हैं तो उसके जीरो मार्क्स भी लगेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हिना के लिए क्या आएगा, मार्क्स, जैसे अभी तक हम पहले लिखते आ रहे हैं, marks obtained for two correct answer. दो करेक्ट आंसर है तो क्या हो गया, two into five equal ten हो गए उसके हिना के सही आंसर के लिए। और जो उसके गलत हैं, marks obtain for five incorrect answer. Incorrect के लिए क्या होगा उसका, five into minus two equal minus ten हो गए उसके। ठीक है, अब जो किया क्या उसने तीन क्वेश्चंस नहीं किए हैं तो उसके लिए हम करेंगे, लिखेंगे marks obtained for three questions, यहाँ पे क्यू आएगा, क्वेश्चंस not attempt, जो उसने अटेम्प्ट नहीं किए हैं उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो not attempt है उसके लिए जीरो मार्क्स हैं उसके, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, three into zero equal zero, उसके लिए तो उसको जीरो ही मार्क्स मिलेगा। टोटल स्कोर क्या हो जाएगा उसका, अब जो उसके थे टेन थे और उसके बाद क्या था, माइनस टेन है, उसके बाद क्या है, जीरो है, तो यहाँ पे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। तो टेन में से टेन को माइनस करेंगे, देखो ten minus ten plus zero, तो ten minus ten zero, zero plus zero zero, यानी कि उसके क्या मार्क्स हैं, जीरो मार्क्स हैं उसके। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ये सेवन हमारा कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट है एक्सरसाइज 1.3 का। A cement company earns a profit of rupees eight per bag of white cement sold and a loss of rupees five per bag of grey cement sold. एक जो सीमेंट कंपनी है उसने प्रॉफिट अर्न किया है कितना, रुपीज एट हर एक बैग के, व्हाइट सीमेंट का जो उसने बैग सेल किया ना उसको हर एक बैग पे आठ रुपए का प्रॉफिट हुआ है। और जो उसने ग्रे कलर का सीमेंट बैग सेल किया है उसको उसको फाइव रुपीज का लॉस हुआ है हर एक ईच बैग के ऊपर।
ठीक है, तो हमें बताना है the company sales 3000 bag of white cement. Company ने 3000 व्हाइट सीमेंट सेल किए, 5000 उसने ग्रे सीमेंट सेल किए एक महीने के अंदर। तो what is it the profit और लॉस। अब उसका क्या प्रॉफिट है और क्या लॉस है वो हमें इसके अंदर बताना है। तो पहले जो उसने सीमेंट, अ, सेल किए 3000 बैग जो उसने सेल किए हैं उसका पहले हम इसमें लिखते हैं। तो profit on selling 3000 bags of white cement, तो कितना आएगा? 3000 into 8 equal rupees 24,000। यानी कि जो उसने 3000 बैग सेल किए उसके उसको कितने का प्रॉफिट हुआ? हर एक बैग पे उसको कितने का हुआ था? 8 रुपीज का। तो 3000 बैग पे कितना हुआ उसको? 3000 बैग पे उसको 24,000 रुपीज का जो है वो प्रॉफिट हो गया। अब हम देखते हैं इसके अंदर loss, loss on selling 5000 bags of grey cement, तो कितना आएगा? 5000 था जो उसने सेल किए थे और हर एक बैग पे उसको कितने का लॉस हो रहा है? 5 रुपीज का। तो उसको कितना लॉस हुआ? 25,000 का उसको लॉस हुआ। अब उसको प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ? देखो यहाँ पे इसको लॉस ज्यादा हो रहा है, प्रॉफिट उसका कम है। तो यहाँ पे हमें देख के ही पता चल रहा है कि उसका जो लॉस है उसको हुआ, क्योंकि लॉस ज्यादा है। और कितना लॉस हुआ है उसको? टोटल जो लॉस हुआ है यहाँ पे हम माइनस करके देख लेंगे, 25,000 माइनस 24,000 इक्वल 1,000 रुपीज का जो है उसको लॉस हुआ है। ठीक है, ये उसका हो गया ए। अब इसका हम बी देखते हैं। बी में हमें क्या करने के लिए बोला गया यहाँ पे? बी में है what is the number of white cement bag it must sell to have neither profit nor loss if the number of grey bag sold is 6400 bags. तो हमें बताना है what is the number of white cement bag. White cement bag का हमें क्या निकालना है? नंबर्स निकालने हैं। It must sell to have neither, जिन पे ना ही प्रॉफिट है ना लॉस है। If the number of grey bag, अगर नंबर ऑफ ग्रे बैग जो है वो कितने सोल्ड हुए हैं? 6400 जो है वो सोल्ड हुए हैं, बिके हैं। तो पहले हम मान लेते हैं इसके अंदर, क्योंकि जो चीज हमें निकालनी है, जो हमें दे नहीं रखी, उसको मान लेते हैं लेट द नंबर ऑफ, क्योंकि हमें व्हाइट सीमेंट बैग के नंबर निकालने हैं, let the number of white cement bags to be sold be X. ठीक है, इसको हम एक्स मान लेते हैं, हमें निकालना है। अब देखो loss on selling sixty four hundred bags of grey cement bag, grey cement bag, grey cement bags. तो कितना है? सिक्सटी फोर, ईच बैग पे फाइव था ना, तो सिक्सटी फोर इंटू फाइव, तो ये हो जाएगा हमारा three lakh twenty thousand rupees. ठीक है, ये हो गया हमारा इसके ऊपर लॉस ऑन सेलिंग। कितना लॉस हुआ सिक्सटी फोर बैग्स पे उसको? थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड का उसको लॉस हुआ है। और profit, profit on selling, selling X bag, क्योंकि ये व्हाइट वाले कितने हैं? एक्स बैग्स हैं, तो इस पे कितना प्रॉफिट है एक्स बैग्स पे? X bags of white cement. तो एक्स इंटू एट, क्योंकि एट रुपीज का प्रॉफिट हो रहा था जैसे कि हमने ए पार्ट में देखा था, तो एक्स इंटू एट कितना हो गया? रुपीज एट एक्स का उसको इस पे क्या हुआ? प्रॉफिट हो गया। अब अकॉर्डिंग टू इक्वेशन, जो हमारी इक्वेशन बन रही है, प्रॉफिट इक्वल लॉस, प्रॉफिट कितना है? एट एक्स, लॉस कितना है? सिक्सटी फोर थाउजेंड को हम फाइव से करेंगे तो हमारा आएगा थर्टी टू, है ना, यहाँ पे आएगा थर्टी टू थाउजेंड, यहाँ पे इसको मैं लिख देती हूँ, यहाँ पे कोमा सही नहीं है, थर्टी टू थाउजेंड ये आएगा। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा आ गया लॉस कितना है? लॉस है हमारा थर्टी टू थाउजेंड का, प्रॉफिट कितना हुआ था? एट एक्स का, तो यहाँ पे एक्स हमारा इधर रह जाएगा और ये यहाँ पे मल्टीप्लाई और इधर आके इसके साथ क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे जब ये डिवाइड होएगा तो क्या आएगा? फोर थाउजेंड। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई? फोर थाउजेंड, जिसको हमने क्या मांगना था यहाँ पे? व्हाइट सीमेंट बैग सोल्ड, है ना। तो जो व्हाइट सीमेंट बैग जो सेल किए गए हैं, सोल्ड किए गए हैं, वो है फोर थाउजेंड। एक्स आ गया हमारा फोर थाउजेंड, क्योंकि हमें ये यहाँ पे पता था कि ग्रे सीमेंट बैग जो है वो सिक्सटी फोर हंड्रेड सेल किए गए हैं, लेकिन हमें यहाँ पे ये नहीं पता था कि व्हाइट सीमेंट बैग जो है वो कितने सेल किए गए हैं, उसको हमने एक्स मान लिया था। तो एक्स जो आया हमारा फोर थाउजेंड, it means कि हमारे जो व्हाइट सीमेंट बैग है वो फोर थाउजेंड जो है वो सेल हुए हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा question number eight. Question number nine करेंगे, replace the blank with an integer to make its true statement. हमें जो है इस ब्लैंक को फिल करना है और इस स्टेटमेंट को ट्रू बनाना है। देखो माइनस थ्री को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि ट्वेंटी सेवन आए, तो अब थ्री को अगर ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है? नाइन आता है। तो हम इसको माइनस नाइन से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमने थ्री को ट्वेंटी सेवन से डिवाइड किया तो नाइन आया था। ऐसे ही यहाँ पर देखो हम फाइव को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव आए, तो हम इसको माइनस सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव सेवन से थर्टी फाइव और इसका माइनस का साइन। यहाँ पर एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स लेकिन ये किसका है? माइनस का है। तो हम इसको सिर्फ़ सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। और ये प्लस माइनस माइनस ही आएगा इसके अंदर। यहाँ पे देखो हम इसको किससे जो है मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारा जो है वो वन थर्टी टू आए। इसको हमें माइनस इलेवन से जो है वो हम मल्टीप्लाई, देखो आप इसको डिवाइड करके देख लेना। ट्वेल्व को वन थर्टी टू से डिवाइड करोगे तो आपका इलेवन आएगा। अब हम यहाँ पे माइनस इलेवन इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तभी हमारा ये पॉजिटिव होगा। ठीक है? तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन।